हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। iPhone 15 की एक और न्यूज़ वाली वीडियो लेके मैं आपके सामने आया हूं, जहां पे हम बात करने वाले iPhone 15 सीरीज के साथ साथ iPhone 15 Ultra के बारे में। iPhone 15 Ultra के बारे में आपने काफी कुछ सुना होगा, ऐसा होगा वैसा होगा, तो एग्जैक्टली कैसा होने वाला है और ये अल्ट्रा नेम कहां से आया, इस सब के बारे में हम आज बात करेंगे। और काफी अच्छे अच्छे लीक्स है, तो वीडियो को पूरा देखना। और ये वीडियो बहुत ही स्पेशल है क्योंकि आप और मेरी सबकी फेवरेट कंपनी एप्पल के फ्री स्टॉक्स मैं आप सभी को देने वाला हूं, तो इस गिव अवे में पार्टिसिपेट जरूर कीजिए। पार्टिसिपेट क्या करना है, आप सभी को मिलेंगे ही, तो बस वीडियो को पूरा देख लेना। सबसे पहले यहाँ पे आपको बता दूं गाइस के चार मॉडल्स तो आने वाले, दो प्रो मॉडल, दो नॉन प्रो मॉडल आप लोग जानते ही है। अब ये जो प्रो मॉडल है इसका नाम बदलकर एप्पल अल्ट्रा रख सकता है क्योंकि यहाँ पे अच्छे खासे डिफरेंसेस होने वाले हैं प्रो और नॉन प्रो के बीच में। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि एप्पल जो है वो यूएसबी सी पे मूव होने वाला है अगले साल से, या फिर हो सकता है एक और साल की मोहलत एप्पल मांग ले, क्योंकि यूरोपियन यूनियन के जो रेगुलेशंस है वो साफ तौर पे बोल रहे हैं कि कोई भी जो डिवाइस है उसके अंदर ये लाइटनिंग पोर्ट वगैरह नहीं बल्कि टाइप सी पोर्ट होना चाहिए, ताकि यूनिफॉर्मिटी रहे और केबल्स का कचरा जो है ई वेस्ट जो है वो कम हो। तो आपके आईफोन के अंदर जो ये लाइटनिंग पोर्ट आता है ये अब जाने वाला है और इसकी जगह टाइप सी पोर्ट आने वाला है। अब आप में से बहुत लोगों ने कुछ कुछ वीडियोस देखे होंगे और बोल रहे होंगे कि एप्पल टाइप सी पोर्ट पे नहीं जाएगा, एप्पल सीधा पोर्टलेस जाएगा। लेकिन एप्पल के vice president of world wide marketing Greg Joswiak, इनका बोलना है कि Apple has to move to USB C on iPhone और उसके सारे रिमेनिंग जो डिवाइसेस है जैसे एयरपॉड्स वगैरह जिनके अंदर भी लाइटनिंग वाला कनेक्टर आता है to comply with EU rules. EU मतलब यूरोपियन यूनियन। तो इतना आसान नहीं है पोर्टलेस जाना, मतलब एयरपॉड्स के अंदर एप्पल क्या करेगा, वहां पे टाइप सी पोर्ट लगाएगा और एप्पल के जो आईफोन्स है उसमें पोर्टलेस जाएगा, ऐसा नहीं होगा। मोस्ट प्रॉब्ली टाइप सी आने वाला है और पोर्टलेस जाने से कंप्लीटली टाइप सी पे जाना जो है ये बेहतर है, क्योंकि टाइप सी पोर्ट में आपको काफी कुछ जो है कमाल की चीजें देखने मिल जाती है, जैसे पेन ड्राइव लगाना, दूसरे डिवाइसेस से कंपैटिबिलिटी और बहुत सारी चीजें। अब एप्पल ने यहाँ पे बहुत बड़ा जो है गेम खेला था आईफोन 14 सीरीज के लॉन्च में, जहां पे उसने दो प्रो मॉडल्स निकाले और दो नॉन प्रो मॉडल निकाले। और नॉन प्रो मॉडल के अंदर एप्पल ने क्या कर दिया, ये प्लस साइज वाला मॉडल निकाला 6.7 इंचेस का। अब ये जो मॉडल्स है जो कि नॉन प्रो मॉडल है ये है तो महंगे, लेकिन इनके अंदर नया कुछ भी नहीं है, बिल्कुल 13 सीरीज के ही चिपसेट, इंटरनल सारी चीजें जो है बिल्कुल 13 जैसे ही है। और 14 के जो प्रो मॉडल है उसके अंदर एप्पल ने क्या कर दिया, कैमरा में इंप्रूवमेंट कर दिया, डायनामिक आइलैंड लेके आ गया और यहाँ पे नॉन प्रो के अंदर प्रो मोशन डिस्प्ले तक नहीं दिया। इसकी वजह से एप्पल यहाँ पे बहुत ज्यादा सक्सेसफुल हुआ है। आप लोग बोलेंगे 14 के फ्लॉप होने से और 14 प्रो के हिट होने से कैसे सक्सेसफुल हुआ, क्योंकि प्रो मॉडल के अंदर प्रॉफिट ज्यादा है, नॉन प्रो में प्रॉफिट कम है, जिसकी वजह से यहाँ पे उसको प्रॉफिट ज्यादा हो रहा है। और इतना ज्यादा हो रहा है कि एप्पल ने अब यहाँ पे प्रो मॉडल्स का आईफोन 14 के प्रोडक्शन बढ़ाने का पूरा प्लान कर लिया और इनफैक्ट बोल भी दिया कि प्रोडक्शन बढ़ा दो, डिमांड इतनी ज्यादा है उनकी। तो इसके लिए एप्पल जो है अब आईफोन 15 के अंदर मिंग ची कुओ के मुताबिक प्रो और नॉन प्रो के बीच का जो डिफरेंस है वो और बड़ा करने वाला है। अब ये डिफरेंस क्या होने वाला है ये बताने के पहले मैं आपको आपके एप्पल के फ्री स्टॉक्स जो है वो दे देता हूं। अब देखिए गाइस, यहाँ पे चाहे आईफोन हो, मैक हो, आईपैड्स हो, कुछ भी हो, एप्पल के प्रोडक्ट्स को इंडिया में बहुत ज्यादा पसंद किया जाता है। लोग इसको स्टेटस सिंबल भी समझते हैं, लेकिन ये इनोवेशन और टेक्नोलॉजी में बहुत ज्यादा प्रोग्रेस करने वाली कंपनी है। एप्पल में अगर आपने सौ रुपए से इन्वेस्ट करना स्टार्ट किया होता आज से दस साल पहले, तो आज वो अमाउंट सत्रह लाख रुपए की हो जाती, क्योंकि इतने ज्यादा उनके शेयर्स के प्राइस बढ़े हैं। और एप्पल, गूगल, अमेजॉन, ये जो कंपनीज है इनमें हम बिलीव करते हैं और ना सिर्फ हम इनके कंज्यूमर्स बल्कि इनके इन्वेस्टर्स भी बन सकते हैं। पर US Stocks ही क्यों? क्योंकि इसके दो सिंपल रीजन है। एक तो इंडियन स्टॉक मार्केट में आपको किसी भी कंपनी में इन्वेस्ट करना है तो पूरा स्टॉक लेना पड़ता है, लेकिन US स्टॉक मार्केट जहां पे हजारों डॉलर का एक स्टॉक होता है वहां पे आप fractional shares भी बाय कर सकते हैं, यानी कि एक शेयर का छोटा सा हिस्सा। और दूसरा रीजन ये है कि US स्टॉक मार्केट में आपको स्टॉक के साथ साथ रुपी का डिप्रिसिएशन और यूएस डॉलर का अप्रिसिएशन का भी बेनिफिट मिलता है। और ये टाइम सबसे बेस्ट टाइम है US स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करने का, क्योंकि जो टेक जायंट्स है इनके स्टॉक का प्राइस काफी नीचे आया हुआ है। I know आप लोग बोलेंगे कि यूएस स्टॉक में इन्वेस्ट करने के लिए बहुत ज्यादा कमीशन और चार्जेस होंगे, लेकिन अगर आप INDmoney के करते हो यूएस स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट, तो आपको अकाउंट ओपनिंग फीस भी नहीं लगती, जीरो कमीशन है और जीरो ब्रोकरेज है, ताकि आप एक स्मॉल अमाउंट से भी अपने फेवरेट यूएस कंपनी में इन्वेस्ट कर सके। और मैं आपको INDmoney के साथ मिलकर एप्पल कंपनी के थाउजेंड रुपीज के शेयर्स बिल्कुल फ्री में दे रहा हूं। आपको बस INDmoney को डाउनलोड करना है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक से और साइन अप करके अपना US Stock Account जब आप फर्स्ट टाइम फंड करेंगे तो आपको हजार रुपए तक के एप्पल कंपनी के फ्री शेयर्स मिल जाएंगे। और US Stocks में इन्वेस्ट करने के लिए आप SIP mode में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं INDmoney के थ्रू। बस एक पर्टिकुलर अमाउंट डिसाइड करो और बस SIP अपनी शुरू कर दो, चाहे वो फाइव हंड्रेड रुपीज की क्यों ना हो। अब यहाँ पे क्या क्या डिफरेंसेस आने वाले हैं प्रो और नॉन प्रो के अंदर, यानी कि अल्ट्रा और नॉन प्रो के अंदर वो बात कर लेते हैं। सबसे पहला डिफरेंस ये रहेगा कि जो अल्ट्रा मॉडल्स होंगे, जो प्रो मॉडल्स होंगे, उसके अंदर ये जो फिजिकल बटन होते हैं ये नहीं रहेंगे, बल्कि सॉलिड स्टेट बटन रहेंगे। पिछले वीडियो में बताया था आपको सॉलिड स्टेट बटन क्या करते हैं, कैपेसिटिव बटन रहते हैं, यानी कि वो दबते नहीं है। ये जो बटन आप प्रेस करते हो इस तरीके से, ये प्रेस होता है, अंदर मैकेनिकल बटन होता है, लेकिन वो बटन जो है इस तरीके का कोई भी एक्शन नहीं करेगा। बिल्कुल आपके आईफोन SE, आईफोन 8 जैसा बटन होगा, जिसके अंदर टैप्टिक इंजन की मदद से वाइब्रेशन मिलता है आपको और आपको फील होता है कि हाँ वहां पे एक बटन है। और तीन टैप्टिक इंजन होंगे, पहले भी बता चुका हूं, फिर से बता देता हूं। एक होगा बॉटम में जो अभी भी आता है, और दूसरा इस लेफ्ट साइड और राइट साइड पे आपको देखने मिलेगा, ताकि पावर बटन और वॉल्यूम बटन में आपको एक्चुअल बटन की जैसी फील आए। एक तो इससे आपकी आईपी रेटिंग जो है वो सुधर जाएगी, इंग्रेस प्रोटेक्शन जिसमें धूल मिट्टी पानी जो है आपके फोन में एंटर नहीं करेगा। दूसरी बात है क्योंकि वो एक्चुअल बटन नहीं है तो उसके खराब होने के चांसेस भी कम है। और तीसरी बात यह है कि यहाँ पे प्रो और नॉन प्रो मॉडल के अंदर एक डिफरेंस भी पैदा हो जाएगा, तो लोगों को और डिजायर होगा कि ज्यादा पैसे हम खर्च करें। इस बार के भी प्रो और नॉन प्रो में कैमरा में बहुत बड़े डिफरेंसेस है। प्रो के कैमरास बहुत बेहतरीन है, तो अगले साल भी यही चीज होने वाली है, जहां पे अल्ट्रा मॉडल या प्रो मॉडल के अंदर जो है एक पेरिस्कोप लेंस भी एप्पल इंक्लूड कर सकता है, जिससे आप 10 टाइम जो है ऑप्टिकल जूम या भी उससे ज्यादा ऑप्टिकल जूम कर पाएंगे, जैसे हमने सैमसंग के फ्लैगशिप फोन्स में देखा है। ये नॉन प्रो मॉडल बायर्स के लिए और एक डिसअपॉइंटिंग न्यूज रहेगी। इतना ही नहीं, नॉन प्रो मॉडल्स के अंदर कोई भी प्रोमोशन डिस्प्ले आपको देखने नहीं मिलेगा, तो ये प्रो मॉडल्स वाला स्मूथ रिफ्रेश रेट 120 हर्ट्ज वाला आपको बिल्कुल भी नॉन प्रो में नहीं मिलेगा, जिसके लिए आप अगेन और पैसा स्पेंड करने के लिए इंस्पायर होंगे। और इस साल जैसे एप्पल ने किया, लोगों के लिए शॉकिंग था कि यार पुराना चिपसेट ही नए फोन में चिपका दिया, तो अगले साल भी यही करेगा। इस साल का जो ए सिक्सटीन बायोनिक है वो दे देगा एप्पल अगले साल के iPhone 15 और 15 plus में, और ए सेवनटीन जो कि 3 नैनोमीटर का चिपसेट होगा वो आपको देखने मिलेगा iPhone 15 के अल्ट्रा मॉडल्स के अंदर। इतना ही नहीं, रैम में भी डिफरेंस रहेगा। इस साल के नॉन प्रो मॉडल में आपको छह जीबी का रैम पहली बार देखने मिला है, जबकि प्रो मॉडल्स में आता था पहले भी। लेकिन अगले साल के जो प्रो मॉडल्स होंगे 15 सीरीज के, उसके अंदर आपको आठ जीबी रैम देखने मिलेगा। अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात कि अल्ट्रा नाम क्यों? तो अल्ट्रा नाम इसलिए नहीं कि इसमें से कोई बंदूक या तोपे निकलने वाली है, बल्कि अल्ट्रा नाम एप्पल शायद इसलिए रखेगा just because to create a difference, ताकि वहां पे कुछ स्पेशल फील आए जैसे एप्पल वॉच अल्ट्रा के अंदर आपको आती है। अब एप्पल वॉच अल्ट्रा की जब मैंने बात किया तो ये भी बता देता हूं कि एप्पल वॉच सीरीज सेवन, ये देखिए स्टेनलेस स्टील वाली है। अब ये बेच के मैं सीरीज एट तो लेता नहीं, सीधी सिंपल सी बात थी, इसलिए एप्पल ने यहाँ पे ये अल्ट्रा वाला मॉडल निकाल दिया एप्पल वॉच का। अब ये अल्ट्रा वाले मॉडल को देखेंगे तो काफी अलग, काफी यूनिक दिखता है। बैटरी लाइफ भी इसकी तीन दिन की है, जो कि इसको बहुत ज्यादा डिजायरेबल बनाती है, जिसके लिए मैंने नाइन्टी थाउजेंड रुपीज स्पेंड कर दी। बस यही एप्पल चाहता है कि आपके पॉकेट से भी ज्यादा से ज्यादा पैसे निकाल ले। तो ये थी कहानी दोस्तों iPhone 15 Ultra की, और जो कि नॉन प्रो मॉडल्स है उनकी भी अब अल्ट्रा नाम रहता है नहीं रहता है, आप मुझे बताइए आपको क्या लगता है एप्पल ये नाम रखेगा। और वीडियो के बीच में जो मैंने आपको एप्पल के फ्री शेयर्स के बारे में बताया था उसके बारे में भूलना मत। INDmoney बिल्कुल भी सेफ एप्लीकेशन है, इसको सिक्स मिलियन से ज्यादा इंडियंस इस्तेमाल करते हैं। तो अभी के अभी जाके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से उसको डाउनलोड कर लीजिए, अपने US Stock Account को फंड कीजिए और अपने थाउजेंड रुपीज के फ्री शेयर्स जो है वो हासिल कर लीजिए। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा, पसंद उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.